Lucknow, तीन जून 2024। आज से Lucknow में टोल टैक्स के दरों में बढ़ोतरी हो गई है। इससे Lucknow से होकर गुजरने वाले साढ़े तीन लाख छोटे बड़े वाहनों पर असर पड़ेगा। टोल टैक्स की नई दरें लागू होने के बाद वाहन चालकों को अब अधिक शुल्क चुकाना पड़ेगा। यह वृद्धि National Highway Authority of India NHAI द्वारा की गई है, जिसका उद्देश्य सड़कों की रखरखाव और विकास के लिए धन जुटाना है। एनएचएआई के अनुसार टोल टैक्स के दरों में लगभग 10 प्रतिशत की वृद्धि की गई है। इसका असर सभी प्रकार के वाहनों पर पड़ेगा, चाहे वह कार हो, स्कूटी हो, ट्रक या बस हो। उदाहरण के लिए एक कार जो पहले सौ रुपये टोल टैक्स चुकाती थी, अब उसे एक सौ दस रुपये चुकाने होंगे। इसी तरह भारी वाहनों के लिए वृद्धि और अधिक होगी। Lucknow में स्थित टोल प्लाजा जैसे ही कानपुर रोड, सीतापुर रोड और रायबरेली रोड पर इस वृद्धि का सीधा असर दिखेगा। इन सड़कों के प्रतिदिन गुजरने वाले हजारों वाहन चालक अब बढ़ी हुई दरों का सामना करेंगे। यह वृद्धि न केवल स्थानीय यात्रियों पर प्रभाव डालेगी, बल्कि उन लोगों पर भी जो Lucknow से होकर लंबी दूरी की यात्रा करते हैं। इस वृद्धि का कारण बताते हुए एनएचएआई अधिकारियों ने कहा कि बढ़ती महंगाई और सड़क सड़क निर्माण का लागत को देखते हुए टोल टैक्स बढ़ाना आवश्यक हो गया था। इसके अलावा सड़कों की गुणवत्ता बनाए रखने और नई परियोजनाओं के लिए धनराशि जुटाने के लिए यह कदम उठाया गया है। अधिकारियों ने यह भी कहा है कि यह वृद्धि सालाना आधार पर की जाती है और इसका उद्देश्य यात्रियों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करना है। टोल टैक्स में हुई इस वृद्धि को लेकर वाहन चालकों ने मिश्रित प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं। कुछ वाहन चालकों का मानना है कि सड़क की गुणवत्ता और यात्रा की सुविधाएं को देखते हुए यह वृद्धि उचित है, जबकि अन्य का कहना है कि यह उनके मासिक बजट पर अतिरिक्त भार डालता है।